मॉडल। तो student Niskanen model public finance में एक नया टॉपिक जोड़ा गया है और ये जो टॉपिक है this is something very unique topic Niskanen model. Niskanen model में ब्यूरोक्रेट्स की भूमिका के बारे में बताया गया है। ब्यूरोक्रेट्स किस तरीके से काम करते हैं और ब्यूरोक्रेट्स की जो भूमिका है इकोनॉमी में, उसको हम इसमें डिस्कस करते हैं। Niskanen model public choice theory का बिल्कुल विपरीत मॉडल है, जहां हम पब्लिक चॉइस थ्योरी में पढ़ते हैं कि गवर्नमेंट को वैसे काम करना चाहिए जैसे पब्लिक चाहती है, राइट। लेकिन निस्कैनन मॉडल में बताता है कि this model tries to depict the typical behaviour of bureaucrats. ठीक है, ब्यूरोक्रेट्स जिसको हम कहते हैं नौकरशाह भी कहते हैं, एडमिनिस्ट्रेटर भी कहते हैं। तो ये जो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं जो गवर्नमेंट के लिए काम करते हैं, they try to maximise the budget. Budget कौन निर्धारित करता है? तो बजट गवर्नमेंट निर्धारित करती है, राइट। देखो इस मॉडल में सिंपली आप यही समझना, बहुत ही सिंपल मॉडल है, it's a very very easy model. Good morning everybody, good morning. बहुत ही सिंपल मॉडल है। Government bureaucrats according to this model will constantly try to expand the amount of money and other resources that are under their control. सरकार बजट बना करके देती है। अब देखो सरकार जो बजट बनाती है वो उनके अपने अकॉर्डिंग होता है। गवर्नमेंट एक अनुमान देती है। बजट क्या है? आय और व्यय का अनुमान है, राइट। तो गवर्नमेंट एक अनुमान दे देती है कि आप एक वित्तीय वर्ष में कितना खर्च करोगे। लेकिन जो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, जैसे जो एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं, for example DM, district magistrate, जो पूरे डिस्ट्रिक्ट के मालिक होते हैं, जिन्हें पता होता है कि ग्राउंड लेवल पर कितने बजट की ज़रूरत है, वो अपने अकॉर्डिंग उसको खर्च करना चाहते हैं, है ना। तो इसको हम कहते हैं निस्कैनन मॉडल। निस्कैनन ने एडमिनिस्ट्रेटर की भूमिका को बताया है कि ये जो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, they try to maximise the budget. But ये ऐसा इसलिए होता है स्टूडेंट कि गवर्नमेंट तो बजट बना करके देती है अपने अनुसार कि एक वित्तीय वर्ष का अनुमान कितनी आय और कितना व्यय होगा उसका अनुमान है, लेकिन जो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं वो ग्राउंड लेवल को जानते हैं, उसके अकॉर्डिंग खर्च करते हैं। तो 1968 में ये निस्कैनन मॉडल लाया गया, जिसमें ब्यूरोक्रेट्स की भूमिका पर बल दिया गया और ये बताया गया कि bureaucrats try to maximise the budget. ठीक है, पहली बात तो ये गवर्नमेंट की भूमिका, ब्यूरोक्रेट्स की भूमिका। दूसरी बात इसमें बताई गई है, ब्यूरोक्रेट्स में कुछ सीनियर ऑफिसर्स होते हैं जो पॉलिसी बनाते हैं। अब देखो स्टूडेंट, आप लोगों में से जो यूपीएससी स्टेट सर्विसेज की तैयारी कर रहे हो, आप लोग भी ब्यूरोक्रेट्स कहलाओगे। आपके अंडर में जो बजट आएगा, आपके हाथ में जो बजट बना कर दिया जाएगा, बजट गवर्नमेंट बनाएगी, है ना, आय और व्यय का ब्यौरा बनाते हुए उस बजट को आपको अपने क्षेत्र में खर्च करना होगा। लेकिन किसी क्षेत्र की क्या समस्या है, मान लो कि आपको एक बजट दिया गया कि आपको रोड बनवाना है, ठीक है, रोड बनाने का बजट दिया गया। अब उस बजट से आप देखोगे कि क्या ये बजट काफ़ी है हमारे क्षेत्र में रोड बनाने के लिए। जब ग्राउंड पर काम शुरू होता है तब ब्यूरोक्रेट्स को ये समझ में आता है या उनको ये अनुमान होता है कि ये जो बजट बना के दिया गया है ये कम है या ज़्यादा है, तो इसके अनुसार ब्यूरोक्रेट्स काम करते हैं। अब bureaucrats they try to maximise the budget, जो निस्कैनन ने अपने मॉडल में बोला है वो इसलिए होता है क्योंकि उनको ग्राउंड पर जा कर के पता चलता है कि क्या ये बजट रोड बनाने के लिए काफ़ी है या उसे ज़्यादा करने की ज़रूरत है। निस्कैनन ने दूसरी बात ये भी कही है, they try, they, uh, work as a monopolist. तो देखिए, जब सरकार बजट बना कर करके सभी, अ, जिला, अ, जिले में आवंटित करती है, वो ब्यूरोक्रेट्स के हाथ में आते हैं। ब्यूरोक्रेट्स जो है, अ, ट्रेजरी में जो पैसे आते हैं, जो फंड आते हैं, ट्रेजरी के मालिक डीएम होते हैं, ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, तो वो अपने अकॉर्डिंग उसको खर्च कराते हैं। तो निस्कैनन मॉडल में कहीं भी आपको क्लियर करके नहीं कहा गया है, लेकिन इसमें एक एडमिनिस्ट्रेटर किस तरीके से काम करता है, उसकी क्या भूमिका है, इसके बारे में कहा गया है, राइट। तो निस्कैनन मॉडल में आप इतना ही समझ लीजिए, 1968 में ये मॉडल आया था और इस मॉडल को कहा जाता है कि bureaucrats try to maximise the budget. और बजट कौन बनाती है? गवर्नमेंट बनाती है। और ब्यूरोक्रेट्स में एक सीनियर ऑफिसर होते हैं जो पॉलिसी मेकिंग करते हैं कि किस तरीके से बजट बनाया जाए। This is the model. इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, पहली बार इस मॉडल को जोड़ा गया है तो आप लोगों को कुछ नया लग रहा होगा, otherwise there is nothing in this model और डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आप लोगों के, अ, बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं। देखो स्टूडेंट, यूजीसी नेट बहुत नज़दीक आ रहा है, बहुत सारे एग्जाम्स आ रहे हैं, तो आप लोगों के ऐसे टॉपिक्स जो आपको बहुत ही डिफ़िकल्ट लगते हैं आप मुझे भेज सकते हो। जैसे, अ, किसी ने मुझे निस्कैनन मॉडल के लिए बताया है तो मैंने निस्कैनन मॉडल बता दिया, और, अ, निस्कैनन मॉडल में इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। बुक में पढ़ेंगे समझ में नहीं आएगा। निस्कैनन मॉडल 1968 का निस्कैनन के द्वारा बनाया गया था और ब्यूरोक्रेट्स की भूमिका को बताया गया है। तो जो एक एडमिनिस्ट्रेटर की भूमिका होती है वही उसमें डिस्कस किया गया है कि they, they maximise the budget.
लेकिन बजट मैक्सिमाइज कैसे होता है? क्योंकि वो ग्राउंड पर काम करते हैं, ठीक है। और किसी का कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हैं, कोई रिक्वेस्ट है तो आप बता सकते हैं। एंड स्टूडेंट, मेरे द्वारा यूजीसी ली जाती है, जिसके लिए you write my mobile number, it is seven eight nine one eight five one five double six. You can message me on this number. और आप लोगों का कोई और मैसेज हो या Niskanen मॉडल से रिलेटेड किसी भी तरीके की क्वेरी हो, आप मुझसे पूछ सकते हैं। Very good morning to all of you. बहुत सारे स्टूडेंट्स ऑनलाइन हैं, मैंने अचानक से ये क्लास शुरू की है और इतने स्टूडेंट आप लोग ऑनलाइन हो। Thank you so much. And one more thing I would like to say कि अभी मेरे चैनल पे सब्सक्राइबर्स थाउजेंड से भी ऊपर हो गए हैं and thank you, thanks, thank you all of you for this. This shows your trust, right. तो मैं भी पूरी कोशिश कर रही हूँ कि आप लोगों के जो छोटे-छोटे टॉपिक हैं वो मैं आ करके ऑनलाइन बताऊँ। तो Niskanen मॉडल में ऐसा कुछ भी नहीं है स्टूडेंट जिसको लिख के बताने की ज़रूरत है, इसमें प्रशासकीय भूमिका को बताया गया है। Good morning Pulaiya, Jitendra, Renu, Pawan, Vaishnavi, Maharshi, very good morning. आप लोगों के जो भी, आप देखो मैंने सबको बताया है कि right now I am very busy, I am taking so much classes offline. आप लोगों को फिर भी मैं जितना भी समय बचेगा मैं उसमें आप लोगों के लिए uh, कोशिश करूँगी जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं वो ज़रूर कराऊँ। Thank you so much Premchandra. तो आप लोग अपना टॉपिक भेजते रहिए और uh, इसी तरह कनेक्टेड रहेंगे। And all the best for all the examination.